शिवकी नगरी काशी में आपका हार दिखा भी नंदन है काशियोत सब 2023, 19 और 20 मैं शाम 5 बजे से लगाटार, अस्तिखार, वारणसी से लाई ये चार दिन सरक में चलेगी इनका कहना है ये तो आप खुदी देख रहे हैं ये चार दिन चलेगी भी नहीं कौन कहता है कि यूपी में विकास नहीं होता अरे भाईया यहां तो इतना विकास होता है कि वो सीधा उखड कर हातों में आ जाता है अब लखिमपूर खीरी की ये तस्वीरे ही देख लीजिए यहां मैगल गंज थाना शेत्र के सेमरा घाट गाउ में घाट्या निर्माड कर बनी सड़क हातों से ही उखड रही है इन्हों ने ये बालू बुलू साबनी की और ऐसे हाथ से टूट रही है सड़क ये देखे लेकर ये तो चार दिन ना धरग चली इनका कहना है ये तो ये तो आप खुदी ये आप खुदी देख रहे हैं ये चार दिन चलेगी भी नहीं ये बहुत मुश्किल है ये कौन ठेकेदार है और कौन इसको बना रहा है पूरा गाओं यहां पे कठा है सिम्रा गाट के वासी है ये सब ये सब ये देखे ये सड़क वहां से बनी है जहां से आपको कैमरा नजरा रहा है ये लिप्टिस से थोड़ी ओर आगे चले की सड़क को फाटों से उखारते हुए लोगों का ये विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल है वीडियो में साफत और पर देखा जा सकता है कैसे कुछ ही दिन पहले 15 लाक रुपे की लागत से बनी इस नए नवेली सड़क को हाटों से ही उखारा जा रहा है वीडियो में लो पी का हाल है बीजे पी की सरकार के अंदर यदि ऐसे ठेकेदार होंगे तो हिंदुस्तान का क्या होगा मेरे भाईयों देखो सब सब तूटी है सब लोग परशान है और मैं निवेदर करूंगा सबसाब से कि वो अपने आप आपके यहां पर देखें कि अपने आप आपके कि सदग को देखें क्या इसमें लगा है क्या हो रहा है यहां पर इससे अच्छा था इससे अच्छा खड़नजा ठीक था या क już से तो बड़िया तो जिए तो बेकार है कि यहां पर यहां पर बढ़िया होगा पर योगी मोदी जी आजाए तो लेकिन सवाल ये कि आखिरकार ये किस तरह का निर्माण कार रहे हैं लोग कह रहे हैं कि सडक से अच्छा तो खड़न जाही बना देते लेकिन ये सडक तो किसी काम की नहीं यूपी में अक्सर ऐसे वीडियोज वाइरल होते हैं जोहां सडक हातों से ही उखड जाती है और अब लखिम पूर्खीरी का ये वीडियो एक बार फिर तेजी से वाइरल है लखिम पूर्खीरी से अभिशेक वर्मा के रिपोर्ट यूपी दाग